exam में इस तरह का प्रश्न पूछा गया है। कैसा प्रश्न है ये? यदि A ratio B equal to कितना है, चार रेशियो पाँच है, और बी रेशियो सी हमारा कितना है, दो रेशियो तीन है, तो ए रेशियो बी और बी रेशियो सी का मान निकाले। तो ऐसा प्रश्न को हम लोग कैसे हल करते हैं, इसके लिए आइए हम ट्रिक जानते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, ए लिखेंगे, हम A ratio B ratio C निकालने, तो ए रेशियो बी रेशियो और सी रेशियो लिखें, ठीक है। फिर उसके ए रेशियो बी हमारा कितना है, चार रेशियो पाँच है, तो हम यहाँ पर कितना लिखेंगे, चार रेशियो पाँच लिखे हैं, ठीक है। फिर कह रहा है बी रेशियो सी हमारा कितना है, टू रेशियो थ्री है, तो बी है कितना हमारा, दो है, तो बी हमारा यहाँ है ना, दिख रहा है, तो हम यहाँ नीचे में कितना लिखेंगे, दो लिखेंगे। रेशियो, तो रेशियो के यहाँ दे दिए। सी हमारा कितना है, तीन है, सी हमारा कितना है, तीन है, तो हम लोग यहाँ तीन लिखेंगे। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। क्या, कैसे सॉल्व करेंगे, इसके लिए एक ट्रिक क्या है, हमेशा मल्टीप्लाई करते हैं ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई, मतलब बी रेशियो में ए रेशियो बी का क्रॉस करेंगे तो फोर इंटू टू कितना हो गया, चार दूना आठ हो गया। अब कह रहा है बी रेशियो बी बी दोनों में कॉमन है, बी इसमें भी बी है, इसमें भी बी है, तो ये दोनों को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच दूना दस। अब ये दोनों को क्या करेंगे, यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे बी रेशियो सी का, तो पचतियाई पंद्रह, हमारा कितना आ गया, A ratio A ratio B ratio C कितना आ गया, आठ रेशियो दस रेशियो पंद्रह, ये हमारा वैल्यू हो गया। मैथ का अमेजिंग ट्रिक आपको कैसा लगा चैट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।